नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड हाई कोर्ट ने नई नियमावली पर सरकार से मांगा जवाब। झारखंड हाई कोर्ट में जेपीएससी परीक्षा के लिए बनाई गई सरकार की नई नियमावली के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन व जस्टिस एस एन प्रसाद की अदालत ने राज्य सरकार से जवाब मांगा है। बता दें, अदालत ने पूछा कि आखिर किस वजह से हिंदी और अंग्रेजी को भाषा की श्रेणी से हटा दिया गया है। इसके अलावा अदालत ने कहा कि नई नियमावली के तहत अगर किसी प्रकार का विज्ञापन जारी किया जाता है तो उसमें इस बात का जरूर जिक्र होना चाहिए कि इससे संबंधित याचिका हाईकोर्ट में लंबित है और याचिका के अंतिम परिणाम से नियुक्ति प्रभावित होगी। झारखंड में दो और तीन दिसंबर को कई इलाके में हल्की बारिश होने के आसार हैं। बता दें, बादल छाने की वजह से रात के तापमान में बढ़ोतरी होगी। मौसम विज्ञानी अभिषेक आनंद ने बुधवार को बताया कि दक्षिणी अंडमान में निम्न दबाव का क्षेत्र बना है। इसका विस्तार पश्चिम उत्तर पश्चिम की ओर हो रहा है। इसका असर झारखंड पर भी देखने को मिलेगा। तीन दिसंबर को राज्य के दक्षिणी इलाके में हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। बता दें, राज्य के उत्तर पूर्वी और मध्य भागों में भी हल्की बारिश होने के आसार हैं। बारिश के बाद कड़ाके की ठंड पड़ेगी। झारखंड में दस में से तीन बच्चियों का हो रहा बाल विवाह। झारखंड में बाल विवाह जैसी कुरीति को लेकर अभी हालात अच्छे नहीं हैं। बता दें, बाल संरक्षण से जुड़ी संस्थाओं के क्रियाशील होने के बावजूद बाल विवाह के आंकड़े अभी भी चिंताजनक हैं। जिस गति से इस कुरीति पर लगाम लगनी चाहिए वह अभी भी अपने लक्ष्य से दूर है। बता दें, राष्ट्रीय फैमिली हेल्थ सर्वे पाँच के अनुसार वर्ष 2020-21 की रिपोर्ट में सूबे में बत्तीस पॉइंट दो फीसदी मामले बाल विवाह को लेकर दर्ज किए गए हैं, जिसके तहत दस बच्चियों में से तीन बच्चियों का बाल विवाह कराया जा रहा है, जबकि वर्ष 2015-16 में एन एफ एच एस चार के सर्वे में यह आंकड़ा सैंतीस पॉइंट नौ फीसदी था। मनरेगा में संविदा पर होने वाली बहाली प्रक्रिया निरस्त। चतरा जिले में मनरेगा के तहत होने वाली बहाली की प्रक्रिया निरस्त कर दी गई है। बता दें, मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी के निर्देश पर बहाली की प्रक्रिया को निरस्त किया गया है। उन्होंने 30 नवंबर को इस आशय का आदेश जारी किया है। जिले में मनरेगा के तहत कुल रिक्त इकतालीस विभिन्न पदों पर बहाली होनी है। इनमें तकनीकी सहायक, कंप्यूटर ऑपरेटर, सह लेखापाल और रोजगार सेवक के पद शामिल हैं। बता दें, इन पदों पर नियुक्ति के लिए लगभग दो महीना पूर्व विज्ञापन निकाला गया था।
झारखंड की 2000 युवतियों को सीएम हेमंत देंगे नियुक्ति पत्र। झारखंड सरकार की टेक्सटाइल पॉलिसी को अवधि विस्तार मिलने का असर दिखने लगा है। बता दें, लॉकडाउन की वजह से आर्थिक संकट से गुजर रही कई टेक्सटाइल कंपनियों में उत्पादन शुरू हो चुका है। इसके साथ ही रोजगार के नए अवसरों का सृजन हो रहा है। बता दें, छह दिसंबर को मुख्यमंत्री Hemant Soren टेक्सटाइल कंपनियों में काम करने वाली 2000 युवतियों को नियुक्ति पत्र सौंपेंगे। ये वही युवतियाँ हैं जो लॉकडाउन के पहले तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल जैसे राज्यों में काम कर रही थी। तूफान या ओलावृष्टि से क्षतिग्रस्त हुए घर के बदले सरकार उपलब्ध कराएगी पक्का मकान। सरकार ग्रामीण इलाके में रहने वाले गरीबों को उनके क्षतिग्रस्त या ध्वस्त आवास के बदले पक्का मकान उपलब्ध कराएगी। पक्का मकान तूफान या ओलावृष्टि से क्षतिग्रस्त कच्चे घरों के बदले दिए जाएंगे। बता दें, ग्रामीण विकास विभाग ने इसके लिए सभी उपायुक्तों और उप विकास आयुक्तों को निर्देश दिया है। उपायुक्तों से कहा गया है कि वे अपने अपने जिलों में ऐसे मामले देखें जिसमें गरीब ग्रामीणों के कच्चे मकान क्षतिग्रस्त हुए हों, उनकी सूची तैयार कर मुख्यालय को भेजे। ऐसे प्रभावित परिवारों को बाबा साहब भीमराव अंबेडकर आवास योजना से जोड़ा जाएगा। स्कूल में फूड पैकेट बांटने का टेंडर रद्द, बच्चों को मिलेगा पैसे। राज्य के सरकारी स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों को मध्याह्न भोजन का फूड पैकेट देने का टेंडर रद्द कर दिया गया है। झारखंड राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण द्वारा मंगलवार को इस संबंध में पत्र जारी कर दिया गया। बता दें, प्राधिकरण द्वारा जारी पत्र में कहा गया है कि टेंडर को तत्काल प्रभाव से पूर्णतः रद्द किया गया है। बच्चों को 1 अक्टूबर 2020 से 31 मार्च 2020 तक कुल 134 दिनों का कुकिंग कॉस्ट दिया जाना है। इसके लिए 28 सितंबर को टेंडर जारी किया गया था। टेंडर को लेकर प्रक्रिया भी शुरू हो गई थी। टेक्निकल बिल्ड खोलने की प्रक्रिया पूरी हो गई थी। इसके बाद की प्रक्रिया पूरी नहीं हो सकी। वहीं दूसरी ओर पैकेट उपलब्ध कराने का टेंडर रद्द होने के बाद बच्चों को अब कुकिंग कॉस्ट की राशि देने की तैयारी है। रांची के चौदह गांवों में सौ फीसदी टीका। कोरोना को मात देने के लिए रांची जिले के ग्रामीण क्षेत्रों में लोग बढ़ चढ़कर टीका ले रहे हैं। बता दें, रांची जिले के चौदह गांव ऐसे हैं जहां के शत प्रतिशत लोग कोरोना टीका का दोनों डोज ले चुके हैं। इन गांवों में लाली पंचायत के जारा टोली व गढ़ा टोली, टाटी सिलवे पंचायत के टाटी सिलवे, हरातू, गांधीनगर, हरिनगर, मानकी डिपा व मिश्रा टोली, सीढ़ियों पंचायत के पिडरकोम, तोरार, नया टोली शामिल हैं।
रांची में दर्ज हैं साइबर क्राइम के 400 से अधिक केस। राजधानी में साइबर ठगी के 400 केस के अनुसंधान में छह राज्य के इक्यावन शहरों का कनेक्शन सामने आया है। बता दें, इन राज्यों में बिहार, उड़ीसा, दिल्ली, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और पश्चिम बंगाल के नाम शामिल हैं। सिटी एसपी सौरभ के अनुसार इन सभी केस का अनुसंधान विशेष दस्ता की ओर से कराया जा रहा है। अनुसंधान के दौरान राज्य से बाहर इक्यावन शहरों में रहने वाले संदिग्ध लोगों का सत्यापन किया जा रहा है। झारखंड में कोरोना के 12 नए केस मिले हैं, जबकि 16 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या अंठानवे है। भारत में इक्यानवे सौ इकसठ नए मरीज मिले हैं, जबकि चौरासी सौ अंठावन मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख दो हज़ार चार सौ तिरपन है। पलामू में प्रमंडल स्तरीय आपके अधिकार कार्यक्रम 10 दिसंबर को। झारखंड के पलामू में प्रमंडल स्तर पर आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत मेगा परिसंपत्ति वितरण कैंप का आयोजन 10 दिसंबर को होगा। आयोजन को लेकर मुख्यमंत्री Hemant Soren का कार्यक्रम प्रस्तावित है। कार्यक्रम के दौरान विभिन्न लोक कल्याणकारी कार्यक्रमों के लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण किया जाएगा। इसकी तैयारी को लेकर प्रमंडलीय आयुक्त जटाशंकर चौधरी ने आयुक्त कार्यालय में बैठक की। हजारीबाग में सत्तर हजार रुपये घूस लेते भवन निर्माण विभाग के जेई गिरफ्तार। झारखंड के हजारीबाग में सत्तर हजार रुपये घूस लेते भवन निर्माण विभाग के जूनियर इंजीनियर रामदेव पटेल को बुधवार को भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो ने गिरफ्तार किया है। सिविल कोर्ट परिसर में अप्रोच रोड पेवर ब्लॉक निर्माण कार्य का अंतिम बिल फाइनल करने के नाम पर जेई श्री पटेल ने ठेकेदार से एक लाख रुपए की मांग की थी। ठेकेदार घूस नहीं देना चाह रहा था, लेकिन घूस नहीं देने पर जेई ठेकेदार को बिल फाइनल करने के लिए बार बार दौड़ाया जा रहा था। बता दें, तंग आकर ठेकेदार ने एसीबी के नाम आवेदन दिया। चतरा के शिक्षक बच्चों की करेंगे नेत्र जांच। स्कूलों में ककहरा का ज्ञान बांटने वाले शिक्षक अब डॉक्टर बनेंगे। बता दें, स्कूल स्तर पर बच्चों की नेत्र जांच शिक्षक ही करेंगे। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग ने एक खाका तैयार किया है, जिसमें जिले के सभी स्कूलों से एक एक शिक्षक को नेत्र जांच का प्रशिक्षण दिया जाएगा। बता दें, प्रशिक्षण के बाद शिक्षक बच्चों की नेत्र जांच कर जरूरत पड़ने पर निःशुल्क चश्मा भी दिलाएंगे। इस संबंध में असैनिक शल्य चिकित्सक सह मुख्य चिकित्सा पदाधिकारी द्वारा जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र भेजा गया है। रूपा तिर्की मामले में पंकज मिश्रा व रांची सिटी एसपी के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने का निर्देश। साहिबगंज महिला थाना की प्रभारी रूपा तिर्की मामले में एससी एसटी उत्पीड़न के तहत दर्ज शिकायत पर रांची सिविल कोर्ट में सुनवाई हुई। कोर्ट ने पंकज मिश्रा, रांची के सिटी एसपी और रांची एससी एसटी थाना प्रभारी के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज करने का निर्देश दिया है। बता दें, रूपा तिर्की की मां पद्मावती उराइन ने रांची सिविल कोर्ट में शिकायतवाद दाखिल की थी। याचिका में वायरल हुए ऑडियो का हवाला देते हुए इन लोगों पर एससी एसटी के तहत प्राथमिकी दर्ज करने की मांग की गई थी। ओमिक्रोन को लेकर रांची एयरपोर्ट पर सतर्कता बढ़ाई। कोरोना वायरस के नए वेरिएंट ओमिक्रोन को ध्यान में रखते हुए झारखंड सरकार ने रांची एयरपोर्ट पर सभी आने वाले यात्रियों का कोविड टेस्ट अनिवार्य कर दी गई है। बता दें, रांची स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर इसे लेकर सतर्कता बढ़ा दी गई है। एयरपोर्ट पर थर्मल स्कैनिंग की जा रही है। लक्षण मिलने वाले यात्रियों के कॉन्ट्रैक्ट में आने वाले को भी ट्रेस किया जाएगा। अभी तक बहत्तर यात्रियों का टेस्ट के लिए सैंपल लिया जा चुका है। बिजली विभाग भी आपके अधिकार आपकी सरकार के तहत शिविर लगाएगा। झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड ने भी आपके अधिकार आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत शिविर लगाने का फैसला किया है। बता दें, यह शिविर एक दिसंबर से लेकर चार दिसंबर तक राजधानी और ग्रामीण इलाकों में लगाया जाएगा। शिविर के तहत एक मुफ्त समझौता योजना में बिजली बिल का भुगतान होगा। डोर टू डोर कचरा उठाव के लिए नगर निगम बांटेगा दस हजार डस्टबिन। रांची नगर निगम डोर टू डोर कचरा उठाव व्यवस्था को मजबूत करने के लिए दस हजार डस्टबिन का वितरण करने जा रहा है। यह डस्टबिन डोर टू डोर कचरा उठाव व्यवस्था करने वाली एजेंसी सीडीसी के जरिए बांटी जाएगी। बता दें, डस्टबिन बांटने का काम दिसंबर के अंत तक पूरा कर लिया जाएगा। रांची नगर निगम ने एजेंसी को निर्देश दिया है कि वह 15 दिसंबर से डस्टबिन बांटने का काम शुरू कर दे। करोड़ों रुपए के दवा सैंपल की चोरी में शामिल लोगों को बख्शा नहीं जाएगा मंत्री। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि सदर अस्पताल में करोड़ों रुपए की दवाओं के सैंपल की चोरी की घटना में शामिल लोगों को बख्शा नहीं जाएगा। इसकी उच्च स्तरीय जांच कराई जाएगी। जिस तरह से नशीली दवाइयों का कारोबार बढ़ रहा है, उस पर सख्ती बरती जाएगी। लोगों के स्वास्थ्य के साथ कोई खिलवाड़ नहीं होने दिया जाएगा। उन्होंने पुलिस को की जा रही कार्रवाई में गति लाने को कहा। मालूम हो कि दो दिन पहले सदर अस्पताल परिसर स्थित ड्रग्स कंट्रोल के कार्यालय से रातों रात जब्त दवा के सैंपल चोर उड़ा ले गए, जबकि इसे अगले दिन जांच के लिए बाहर भेजा जाना था। संपन्न लोग राशन कार्ड को सरेंडर करें, अन्यथा होगी कार्रवाई। हजारीबाग जिले के सभी नौकरी पेशा करने वाले, इनकम टैक्स देने वाले एवं संपन्न परिवार के लोग जो आज तक खाद्य सुरक्षा योजना के तहत जन वितरण दुकान से राशन ले रहे हैं, वैसे तमाम कार्डधारियों से जिला आपूर्ति पदाधिकारी अरविंद कुमार ने अपना राशन कार्ड को स्वेच्छा से वापस करने की अपील की है। उन्होंने कहा कि वैसे संपन्न लोग स्वेच्छा से अपना कार्ड को सरेंडर कर दे, अन्यथा सरकार के निर्देश के आलोक में उनके विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जाएगी।
खूंटी में नक्सली पोस्टर चिपकाने के मामले में तीन युवक गिरफ्तार। भाकपा माओवादी किशन दा एवं शीला मरांडी की गिरफ्तारी के विरोध में माओवादियों द्वारा गत 20 नवंबर को बंदी के पूर्व रात्रि में रनिया थाना अंतर्गत विभिन्न जगहों पर पोस्टर चिपकाने के आरोप में तीन युवकों को झारखंड पुलिस ने गिरफ्तार किया है। बता दें, गिरफ्तार युवकों के पास से नक्सली पर्चा व दो मोबाइल फोन भी बरामद किया गया है। पुलिस की पूछताछ में कई बातें भी बताई गई। सभी को बुधवार को जेल भेज दिया गया है। घरेलू हिंसा झेलती हैं झारखंड की इकतीस पॉइंट पाँच फीसदी महिलाएँ। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण की ताज़ा रिपोर्ट आ गई है। बता दें, कई मानकों पर अब भी झारखंड काफ़ी पिछड़ा है, खासकर महिलाओं के खिलाफ होने वाली हिंसा और उनकी शिक्षा के मामले में। बता दें, झारखंड में इकतीस पॉइंट पाँच फीसदी महिलाएँ घरेलू हिंसा के शिकार हो रही हैं। वहीं सड़सठ पॉइंट पाँच फीसदी बेटियाँ एनीमिया की शिकार हैं। नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे की ताज़ा रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है। रिपोर्ट में बताया गया है कि झारखंड में जन्म के समय लिंग अनुपात आठ सौ निन्यानवे है। राज्य में महिला साक्षरता की दर अब भी इकसठ पॉइंट सात फीसदी ही हो पाई है। दस साल से अधिक उम्र की महज तैंतीस पॉइंट दो फीसदी लड़कियाँ ही स्कूल जा रही है। आदिवासी जमीन की लूट के खिलाफ सात को धरना। विभिन्न आदिवासी संगठनों की संयुक्त बैठक बुधवार को सिंधु और टोली मोराबादी में हुई। अध्यक्षता आदिवासी महासभा के संयोजक देव कुमार धान ने की। इसमें राजी पढ़ा झारखंड, आदिवासी महासभा, आदिवासी अधिकार मंच, केंद्रीय सरना समिति, राजी पढ़ा सरना प्रार्थना सभा, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद, झारखंड क्षेत्रीय पढ़ा समिति हटिया, आदिवासी हातू महासभा खूंटी के प्रतिनिधि शामिल हुए। बता दें, बैठक में निर्णय लिया गया कि सात दिसंबर को आदिवासी जमीन की लूट के खिलाफ उपायुक्त कार्यालय के समीप एक दिवसीय धरना दिया जाएगा। गलत तरीके से छात्रवृत्ति लेने वाले पर होगी कार्रवाई। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने छात्रवृत्ति की स्वीकृति व वितरण के संबंध में एक वार्षिक कैलेंडर तैयार करने का निर्देश अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक, पिछड़ा वर्ग के कल्याण विभाग के अधिकारियों को दिया है। सीएम ने यह भी कहा है कि छात्रवृत्ति का भुगतान समय पर किया जा सके ताकि विद्यार्थी लाभान्वित हो। सीएम ने विभागीय समीक्षा में इसके अलावा सभी उपायुक्तों को भी इसकी लगातार समीक्षा का निर्देश दिया है। वेरिफिकेशन का काम भी लगातार करने को कहा है ताकि किसी भी छात्र को छात्रवृत्ति मिलने में अनावश्यक विलंब न हो। सीएम ने इसके अलावा यह सुनिश्चित करने को कहा है कि छात्रवृत्ति योजना का गलत तरीके से कोई लाभ न उठाए। गलत करने वालों के विरुद्ध कार्रवाई भी करने का निर्देश उन्होंने दिया है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.